इस वीडियो में हम पढ़ेंगे काईदा नमबर 18 और काईदा नमबर 19 दोनों पहले यहाँ पर आप काईदा नमबर 18 को देखिए यह है वक्फ के बारे में वक्फ का मतलब होता है ठैरना रुकना जब हम कुरान पाक की कोई आयत पढ़ते हैं तो उसमें हमें कहां पर रुकना है कहां पर नहीं रुकना है यह इस काईदे में बताया गया है आप इस गोले को देखिए यह अलामत आयत कहलाता है मतलब जहां पर भी बना हुआ आता है वहां पर आपको रुकना होता है और साथी जो last वाला हुरूफ होता है उसको साकिन कर देना होता है जैसे कि यहांपर जोजानी है तो इसको कर देंगे जोजान अगर कहीं पर meme बना हुआ आता है तो उसका मतलब यह है कि यह वक्ष लाजिम है और यहांपर ठेहरना जरूरी है जैसे कि देखी यहाँ पर यह मीम बना हुआ है मतलब यहाँ पर ठैरना जरूरी है और जहाँ पर भी ठैरते हैं लास्ट हुरुफ को साकिन कर देते हैं यह तो एक common rule है फिर एक है जीम अगर कहीं पर जीम आता है तो इसका मतलब वहाँ पर ठैरना जाइज है मतलब आप रूख सकते हैं और अगर चाहे तो नहीं भी रूख सकते एक होता है तो इसको वक्ते मुतलग बोलते हैं मतलब इस पर आपको रूखना होता है और जब आप रूख जाते हैं लास्ट वाले हरुफ को साकिन करना होता है इसी के साथी आप एक चीज और समझ लीजिए कि जब कोई आयत आती है या कहीं पर हमें रुकना होता है तो अगर लास्ट में ता आती है तो उस ता को हा में बदल देते हैं जैसे कि यहाँ पर समा नियतुन है यहाँ पर आयत आ गई तो इसको हम ता को हा से बदल कर साकिन कर देंगे यह पढ़ा जाएगा समा निया तो इसको हम ऐसे पढ़ेंगे सामने आयत आ गई तो इसको पढ़ेंगे सामने आयत सामने आयत तो इसको हम जकरिया पढ़ेंगे यहाँ पर जिसम नहीं लगाएंगे क्योंकि अलिफ खाली होता है यहाँ पर देखिए सा जबर सा मीम खड़ा जबर मा नून्जेरनी या जबर्या ता दोपेश तुन समानियतुन सामने आयत समानिया ता को हम से बदल कर साकिन कर देंगे पढ़ा जाएगा समानिया काफ वाउपेश कुव यहाँ पर साकिन करने की जरूरत नहीं है यहाँ पर तौ आ गया यानि वक्फ मुतलग तो इसको हम पढ़ेंगे कुव ता को हाँ से बदल कर साकिन कर देंगे यहाँ पर मीम आ गया यानि वक्फ लाजिम तो यहाँ पर लास्ट वाले हुरुफ को साकिन कर देंगे वालिदा तिक गईन या जिबर गई राजेरी हाँ खड़ाजेर ही गईरी ही यहाँ पर जीम आ गया यानि वक्फ जाईज अगर आप चाहें यहाँ पर रुक सकते हैं वरना आप नहीं भी रुक सकते हैं अगर आप रुकेंगे तो इसको पढ़ेंगे गईरी ही और अगर नहीं रुकेंगे तो पढ़ेंगे सामने आयत तो यहां पर काईदा नमबर 18 में आपको यही चीज़ समझनी है कि आपको कहां पर रुकना है और जब रुकेंगे तो आप वहां पर लास्ट हुरुफ को साकिन करके पढ़ेंगे जैसे कि अब यहां पर प्रेक्टिस करेंगे वाफ पेश को लाम वाफ पेश लू बाजेर बी हमेंजेर हीं गुलूबी हीं वाव जबर वा आइन जबर आ लाम खड़ जबर ला वा अला हमजब जबर अब साद अलिफ जबर सा राजेर हीं गुलूबी हमेंजेर हीं वाव जबर वा आइन जबर आ लाम खड़म जबर ला वा अला वाव जबर वा लाम खड़ला हमीं पेश हुम गुलूबी हम खड़मूबी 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 हम जैसे कि मैं आपको पहले भी बताया अगर किसी हरूप पर तजदीद होती है और उससे पहले वाले हरूप पर जजबन होता है तो पहले वाले हरूप को नहीं पढ़ा जाता तो यहां पर मीम को या के साथ मिला कर पढ़ेंगे और नून को छोड़ देंगे हमजा कल जबर आ मीम नून जबर मन नून अलिव जबन आमन बालामसेर बिल लाम कल जबर ला हाजेर ही बिल लाही वाजबर वालामसेर बिल या वाजबर यो मीम लामसेर मिल वा बिल यो मिल हम्जा कल जबर खौसेर booking, राजेर री, आखीरी, वाव जबर वा, मीम अलिफ जबर मा अम्ना, हमी पेश हम, बाजेर बी, मीम हम्जा पेश मू, मीम जेर मी, नुन याजेर नी, नुन जबर न, व मा हम बेमुमनीन, सामने आयत, बेमुमनीन इसको हम बिलाकर इस तरीके से पढ़ेंगे खतम लाहे जाला कुलूبिहिम वाला समिहिम वाला अबसारिहिम जिशावत वलहुम अधाब अजीम वमिन नास मैं यकूल आमना बिल्लाह वीव्म आखिर वमा हम बिमुमिनीन यह है काईदा नमबर 19 इसमें आपको दो रूल समझने है पहला तो यह कि कुरान पाक में एक खुरूफ ऐसा है जिसको मारूफ नहीं बलके मज्छूल पढ़ा जाएगा वो है मज्रेहा अगर इसको हम पढ़ें मज्रीहा तो यह मारूफ है और अगर हम पढ़ें मज्रेहा तो यह मज्छूल है तो कुरान पाक में जो यह आया है इसको हम मज्रीहा नहीं बलके मज्रेहा पढ़ेंगे दूसरे आपको यहाँ पर यह समझना है कि कुरान पाक में कुछ हरूफ ऐसे हैं जो सौाद के साथ है लेकिन उनके उपर एक छोटा सा सीन भी बना हुआ होता है तो इसका मतलब यह है कि हम उन्हें सीन और सौाद दोनों के साथ पढ़ सकते हैं जैसे कि इसको हम यब सूतु और यब सूतु दोनों पढ़ सकते हैं इसी तरही किसे बस तौतन या फिर बस तौतन दोनों तरही के से पढ़ सकते हैं तो सीन और सौाद इसको हम दोनों पढ़ सकते हैं यहां पर हमें प्रैक्टिस करनी हैं इसकी हिज़े आप खुद भी कर सकते हैं यहां पर मैं आपको बता देता हूँ के मिला कर कैसे पढ़ना है इसमें से आपको जो भी हुरुफ अगर समझ में नहीं आता है तो आप उसको हिज्जे करके पर सकते हैं जैसे कि अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है यह क्या हिज्जे कर सकते हैं इसी तरीके से कोई भी हुरुफ अगर आपकी समझ में नहीं आता है तो आप उसे हिज्जे करके पढ़ सकते हैं लेकिन जब पारा शुरू हो जाएगा तो उसमें हम हिज्जे नहीं करेंगे बलकि उसमें हम रवा पढ़ेंगे तो आज के लिए बस इतना ही नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे काईदा नमबर 20 जो आफिर काईदा है